भरोसा अगर भगवान पर है तो जो लिखा है तकदीर में केवल उतना ही पाओगे। अगर भरोसा अपने आप पर है, खुद पर है, तो भगवान वही लिखेगा जो आप खुद चाहोगे। नमस्कार दोस्तों, उन्नति कंपटीशन क्लासेस के इस यूट्यूब चैनल में मैं आप सभी का फिर से एक बार हार्दिक स्वागत करता हूं। फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे टोटल 46 MCQ question. ये वो क्वेश्चंस है जो आप railway के एग्ज़ाम में कई बार फेस कर चुके हैं या फिर आने वाले एग्ज़ाम में आप इस तरह के क्वेश्चंस पक्का देखेंगे। तो इसलिए फटाफट से पेन पेपर लेके बैठ जाइए, उसमें काउंटिंग लिखिए 1 to 46। आपका जो भी स्कोर बनता है मुझे कमेंट पक्का करेंगे। तो फ्रेंड, वीडियो शुरू करने से पहले आपके प्यारे प्यारे कमेंट में आपको दिखा दूं कि पार्ट जो अभी 16 लोड करा था कुछ कुछ दिन पहले, तो वहाँ पे काफ़ी सारे बच्चों ने मुझे स्कोर भेजा और आपके ये सारे स्कोर हैं, जिसमें आप सभी जो मैं सामने व्यू कर रहा हूँ ये वो सब्सक्राइबर हैं जो काफ़ी एक्टिव हैं, काफ़ी टाइम से इन सभी <laughs> वीडियो को वो फॉलो कर रहे हैं और अपना स्कोर मुझको भेजते हैं। <coughs> सॉरी, ठीक है। तो आप सभी को एडवांस में ऑल the best आपके एग्ज़ाम के लिए और आज के इस वीडियो के लिए। तो मैंने कुछ दिन पहले एक लाइव स्ट्रीम करा था। लाइव स्ट्रीम में ये सभी बच्चे काफ़ी एक्टिव थे। कुछ लोगों की नेटवर्क की दिक्कत थी तो कुछ लोग अपने ऑफिस के काम में बिजी थे। कोई दिक्कत नहीं, बहुत जल्द मैं एक लाइव स्ट्रीम और करूँगा। तो शुरू करते हैं, चलिए आज का अपना ये वीडियो। क्वेश्चन नंबर 1, किस महाद्वीप को प्यासी भूमि कहा जाता है? एशिया, अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका या फिर ऑस्ट्रेलिया? फटाफट बताइए इसका राइट आंसर। मेरे आंसर क्लिक करने से पहले आपको अपना आंसर बताना है, तो ध्यान से पढ़िए क्वेश्चन को। तो फर्स्ट का राइट आंसर होगा डी, ऑस्ट्रेलिया। क्वेश्चन नंबर 2 है कि किस महाद्वीप को अंध महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? Europe, Asia, Australia, Africa. Second question number 2 right answer Africa. Question number 3, किसे अंध महासागर कहा जाता है? प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, आर्कटिक महासागर। Question number 3 right answer होगा इसका आपका अटलांटिक महासागर। देखिए, इतने ही समय में आपको क्वेश्चंस पढ़ना भी है, अपना राइट आंसर भी देना है, क्योंकि ज़्यादा समय आपको खर्च नहीं करना है जीएस में। देखिए, जो आता है फटाफट फटाफट एग्जाम में टिक लगाया, अगले क्वेश्चंस में बढ़े, तो आपको रुक करके एक ही क्वेश्चन में सोचना नहीं है, इसलिए अभी से टाइम को मैनेज करके चलिए। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की ओर। सबसे बड़ा तेल निर्यातक देश कौन सा है? USA, Iran, Iraq, Saudi Arab.
4 का जो राइट आंसर बनेगा वो बनेगा आपका D, Saudi Arab. Question number 5, Bushman जनजाति का निवास कहाँ पर है? तो ये है आपका न्यूजीलैंड, अमेजन घाटी, कालाहारी या फिर पाकिस्तान। तो चार में से राइट आंसर चूज कर लीजिए फटाफट से। बात कर रहा है बुशमैन जनजाति की, इनका जो निवास स्थान है वो है आपका कालाहारी मरुस्थल में। क्वेश्चन नंबर 6, सार्क देशों में सबसे घना देश कौन सा है? म्यांमार, बांग्लादेश, भूटान, अफगानिस्तान। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका B, Bangladesh. Question number 7, Maori कहाँ का मूल निवासी है? Japan, Malaysia, New Zealand, Australia. 7 right answer, ये जो मूल निवासी होते हैं माओरी, ये होते हैं न्यूजीलैंड के। याद रहेगा, बिल्कुल बिल्कुल रहना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 8 है, कहवा उत्पादन में अग्रणी देश कौन है? USA, Indonesia, Brazil, Sri Lanka. Question number 8 right answer C, Brazil. Question number 9, सूर्योदय का देश किसे कहा जाता है? म्यांमार को, जापान को, नॉर्वे को, इंग्लैंड को। बहुत इजी क्वेश्चन है ये, अगर आपने थोड़ा सा भी ध्यान से पढ़ा है ना तो आप इसका राइट आंसर दे देंगे। क्वेश्चन नंबर 8 भी वैसे इजी था और क्वेश्चन नंबर 9 तो बहुत इजी है। तो क्वेश्चन नंबर 9 का जो राइट आंसर है क्या? देखिए हर वीडियो में से मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ कि इसका आंसर बताइए, तो इसका आंसर आप मुझे करेंगे कमेंट कि इसका राइट आंसर क्या है। क्वेश्चन नंबर 9 में यहाँ पे छोड़ रहा हूँ आपके लिए। क्वेश्चन नंबर 10 है, सारगैसो सागर किस महासागर में स्थित है? प्रशांत, अटलांटिक, हिंद, आर्कटिक। तो 10 का जो राइट आंसर है वो है हमारा बी, अटलांटिक महासागर। क्वेश्चन नंबर 11 है, कांगो नदी किस रेखा को दो बार काटती है? कर्क रेखा, मकर रेखा, विषुवत रेखा और अंटार्कटिका रेखा। 11 राइट आंसर सी, विषुवत रेखा। सर्वाधिक मुसलमानों वाला देश कौन सा है? Bharat, Pakistan, Indonesia, Malaysia. 12 right answer Indonesia. आपको लग रहा होगा पाकिस्तान, लेकिन नहीं, इसका राइट आंसर है इंडोनेशिया। क्वेश्चन नंबर 13, विश्व में सबसे अधिक बोले जाने वाली जो भाषा है वो क्या है? फ्रेंच, फारसी, अंग्रेजी या फिर मंदारिन। आपको लगेगा मैक्सिमम, मुझे पता है कुछ बच्चों को शायद लग रहा होगा सी, लेकिन सी इसका राइट आंसर नहीं है, इसका राइट आंसर है डी।
क्वेश्चन नंबर 14, विश्व में जूट के उत्पादन में अग्रणी देश कौन है? Myanmar, Bharat, Bangladesh, Pakistan. 14 right answer C Bangladesh. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 15 में कि विश्व का एकमात्र महाद्वीप कौन है जिससे होकर कर्क रेखा, मकर रेखा, भूमध्य रेखा तीनों गुजरती हैं? एशिया, यूरोप, उत्तरी अमेरिका, अफ्रीका। 15 का राइट आंसर है आपका डी अफ्रीका। विक्टोरिया प्रपात किस नदी पर स्थित है? जाम्बेजी, कांगो, डैन्यूब, पीली। बताइए। चलिए थोड़ी हेल्प मैं आपकी करता हूँ, इन दोनों में से कोई एक आंसर है, अब बताइए। चलिए राइट आंसर है इसका ए। अगला है क्वेश्चन नंबर 17, काला पर्वत कहाँ पर स्थित है? Sri Lanka, Bharat, Afghanistan, Bhutan. 17 right answer D Bhutan. Question number 18, Great Barrier Reef किस देश में स्थित है? रूस, USA, Indonesia, Australia. 18 right answer Australia. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 19, मध्य रात्रि के सूर्य का देश किसे कहा जाता है? Japan, France, Norway, England. 19 right answer Norway. देखिए क्वेश्चन नंबर 19 में और क्वेश्चन नंबर 9 में आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। सूर्योदय का देश बोलेगा या बोलेगा मध्य रात्रि के सूर्य का देश, तो दोनों का ही राइट आंसर आपके पास होना चाहिए। और ये जो क्वेश्चंस मैंने आपसे पूछा है, अगर आप इसका रिप्लाई मुझे कमेंट में नहीं करते हैं और ना ही इसको कहीं पे सर्च करते हैं बुक में या नेट पर, और आप सिंपल से वीडियो को ऐसे ही क्लोज कर देते हैं, तो आपके अंदर एक खलबली जो होनी चाहिए वो नहीं है। पता क्या होता है, जब स्टूडेंट अगर तरीके से तैयारी करता है ना, उससे भी अगर क्वेश्चन नहीं बनता है, एज फॉर एग्जांपल एक एग्जांपल लीजिए मैथ का क्वेश्चन, आपको मैथ काफ़ी अच्छा आता है, अचानक से आपका दोस्त आपसे आकर के मैथ का क्वेश्चन पूछता है और आप उसको नहीं बता पाते, कहीं पर अटक जाते हो, तो क्या होती है आपके अंदर एक खलबली सी मचती है, ये क्वेश्चन मुझसे बन क्यों नहीं रहा, निकल क्यों नहीं रहा, आखिरकार इसका आंसर ये कैसे आया, निकल, मतलब अपने अंदर पता है एक बेचैनी सी होती है। अगर यही बेचैनी अगर आप जीएस में भी लेके बैठेंगे ना अपने साथ में, तो जीएस आपकी स्ट्रांग होगी। भाई एक होता है ना, ठीक है यार let it be, मतलब जाने दो, छोड़ो यार, नहीं आ रहा है क्वेश्चन, छोड़ो जाने दो। तो ये जो जाने दो वाला हिसाब है ना, तो ये जाने दो वाला ही इंसान का बेड़ा गर्क कर देता है एग्जाम में। तो इसलिए कोई भी सब्जेक्ट आप पढ़ें, चाहे इंग्लिश पढ़ें, चाहे जीएस पढ़ते हो या मैथ पढ़ते हो, पूरे ढंग से पढ़िए। जब नहीं बनना ना क्वेश्चन, तो एक बेचैनी होनी चाहिए आपके अंदर। जिस दिन ये बेचैनी आपके अंदर पैदा होनी स्टार्ट हो जाएगी तो समझ जाइए आप लोग सही ट्रैक पे जा रहे हैं।
अभी एक स्टूडेंट कुछ दिन पहले मुझसे मिलने आया था, दिल्ली में मिलने आया था, तो उसने बोला कि सर मुझसे ना मैथ बड़ा, मुझे नफरत थी मैथ से, 8th में कंपार्टमेंट आई थी मेरी, 10th में कंपार्टमेंट आई थी, और उसके बाद जब मैं लगा तो मुझे 10th से काफ़ी मोहब्बत हो गई, मतलब कि मैथ में वो अब एक्सपर्ट हो चुका है। तो उसने टाइम दिया ना, अगर वो भी सोच के बैठ जाएगा नहीं चल छोड़ यार मैथ नहीं करता, छोड़ जान दे, 50 में से 20 क्वेश्चन ठीक कर लूँगा बस बहुत है इतना। तो हर चीज़ प्रैक्टिस मांगती है, ये चीज़ आपको पता होगी। वैसे अब आप कोई बच्चे तो हो नहीं, सबके 10वीं पास हो चुके हैं, सब लोग 18+ हैं, 18+ बच्चा नहीं होता, सही गलत क्या है वो आपको पता होगा। बढ़ता हूँ क्वेश्चन नंबर 20 की ओर। वर्ल्ड में सबसे अधिक वर्षा कहाँ पर होती है? Congo, Amazon, Mawsynram, Sri Lanka. 20 right answer है इसका सी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, श्वेत महाद्वीप के नाम से किसे जाना जाता है? Asia, Europe, Africa and Antarctica. 21 right answer D, Antarctica. Question number 22, Europe का गर्म कंबल किसे कहा जाता है? गल्फ स्ट्रीम को, ब्राज़ील की जलधारा को, लैब्राडोर की जलधारा को या फिर वेनेजुएला की जलधारा को। 22 का जो सही जवाब होगा वो होगा गल्फ। गल्फ स्ट्रीम जलधारा को बोलते हैं गर्म कंबल। क्वेश्चन नंबर 23, कांगो का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? कागज का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? देखिए कागज का सबसे पहले जो आविष्कार हुआ था वो हुआ था चीन में, ये आप याद रखना। लेकिन उसके बाद में सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन बना? Canada, USA, Japan, Norway. 23 right answer Canada. Question number है हमारा 24 कि चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? कनाडा, मैक्सिको, ब्राज़ील, चीन। 24 राइट आंसर होगा इसका मैक्सिको। अगला क्वेश्चन है 25 के प्रशांत महासागर का चौराहा किसको कहते हैं? ग्रीनलैंड, न्यू गिनी, हवाई द्वीप, जावा। 25 राइट आंसर होगा इसका हवाई द्वीप को। अगला क्वेश्चन है 26, वर्ल्ड प्रसिद्ध घड़ियाँ कहाँ पर बनाई जाती हैं? फ्रांस में, इंग्लैंड में, जापान में, स्विट्जरलैंड में। 26 राइट आंसर डी। अगला क्वेश्चन है कि मक्का नामक स्थान किस देश में है? Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arab. 27 right answer D, Saudi Arab. Brazil के कहवा बाग को किस नाम से जाना जाता है? फेजेडा, मोरेलैंड, कोको, बसेरा। तो इसका राइट आंसर होगा आपका फेजेडा। क्वेश्चन नंबर 29 है कि महाद्वीपों का महाद्वीप किसे कहते हैं? यूरोप को, अफ्रीका को, उत्तर अमेरिका को, एशिया को। 29 का जो सही राइट आंसर होगा वो होगा आपका डी। देखिए एक चीज़ आपको याद रखनी है, देश और उनके उपनाम।
आपको याद रखना है देश और उनके उपनाम क्या हैं। अगर आपसे पूछेगा नील नदी की देन किसको कहते हैं, कभी कभी एग्जाम में आपसे ये पूछता है, तो ये है आपका मिस्र, आपको याद होना चाहिए। हाथियों का देश लाओस को, लिली का देश कनाडा को बोलते हैं, सूर्य उदय का देश बताया था आपको अभी मैंने, नहीं ये क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा है। अंध महाद्वीप अफ्रीका है। और जैसे कहते हैं कि कुछ नदी से संबंधित चीज़ें होती हैं, जैसे कि चीन का शोक कौन सी नदी को बोलते हैं, हवांगो नदी, इसका एक अन्य नाम भी है जिसको बोलते हैं पीली नदी। तो हिंद महासागर का मोती कहते हैं श्रीलंका को। तो एक्चुअली ये पूरी लिस्ट ना आपको याद होनी चाहिए, जैसे मुझे याद थी मैंने आपको बताया, तो यही चीज़ आपके अंदर भी होनी चाहिए। जिस दिन ये स्किल्स आपके अंदर डेवलप होनी स्टार्ट हो गई तो ऑटोमेटिक आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और एक वक्त ऐसा भी आता है कि जब आपका सिलेक्शन होने पे आता है तो आप देखते होंगे कि आपका एक लेटर आया, ज्वाइनिंग आपकी हो गई, दूसरे महीने दूसरी तरफ आपकी ज्वाइनिंग हो चुकी है। अब आपको कन्फ्यूजन ये होती है कि आपको ज्वाइनिंग कहाँ पे करनी है। ये सब कैसे हुआ? ये सब ऐसे हुआ कि आपकी प्रैक्टिस इतनी अच्छी हो गई कि आप किसी भी एग्जाम में बैठते हो तो उस एग्जाम को आप क्वालिफाई कर जाते हो। और एक टाइम ऐसा आता है कि या कमबख्त ग्रेड डी की पोस्ट नहीं लगती, पियोन की या चपरासी की जॉब नहीं लगती, इवन पोस्टमैन की जॉब भी हम क्रैक नहीं कर पाते हैं। ये तो होता है आप सबके साथ में। तो ये सब होता है प्रैक्टिस से। तो मेरी बातें जो बीच में आपको समझाता हूँ थोड़ा बहुत, तो इस बात पे भी आपको गौर करना चाहिए। ये नहीं कि बस पढ़ा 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 पढ़ा, ये वीडियो वो वीडियो देखा, ये बुक ले आए, ये पन्ने पलटे, ये लिखा, पेज भर दिए, डायरी भर दी, रजिस्टर भर दिया, फिर भी सिलेक्शन नहीं हुआ। इसलिए कम पढ़ो, अच्छा पढ़ो, क्वांटिटी के हिसाब से नहीं, क्वालिटी के अकॉर्डिंग पढ़ो। तो क्वालिटी जिस दिन आएगी ऑटोमेटिक सिलेक्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 30 देखते हैं, विश्व के मानचित्र को सबसे पहले किसने बनाया? हेकेटियस, अनगेजीमेंडर, अरस्तु या फिर Herodotus. 30 right answer B. Question number 31, विश्व का सबसे व्यस्त हवाई अड्डा कौन है? Kennedy, New York, Paris, Mumbai. 31 right answer होगा इसका कैनेडी। अगला है क्वेश्चन नंबर 32, उत्तरी अमेरिका का शीतोष्ण घास का मैदान क्या कहलाता है? Pampas, veld, prairie, savanna. 32 right answer C, prairie. Question number 33, विश्व का सर्वाधिक व्यस्त जलमार्ग कौन है? उत्तरी अटलांटिक जलमार्ग, स्वेज नहर, पनामा नहर, कील नहर। तो ABCD चारों ऑप्शन आपके सामने हैं और ये क्वेश्चंस आपने अपने रियल एग्जाम में भी देखा होगा, अगर आपने मॉक टेस्ट लगाए हैं तो उसमें भी आपने देखा होगा। देखिए एग्ज़ाम में जाने से पहले प्लीज़ मॉक टेस्ट जरूर लगाना स्टार्ट कर देना एग्ज़ाम से कम से कम 2 महीने पहले।
एक स्टूडेंट हैं, कल मेरी उनसे बात हुई थी, तो उनका नाम अरुण कुमार है। उन्होंने बोला सेटवा, तो सेटवा मुझे वर्ड काफ़ी अच्छा लगा। तो अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप सेटवा लगाना स्टार्ट करो, मॉडल टेस्ट पेपर मत लगाना, ठीक है। <laughs> तो चलिए जैसा भी है, अच्छे थे, मतलब बात करके मुझे अच्छा लगा। अरुण कुमार उनका नाम था, मुझे अच्छे से याद है। तो सेटवा आप लगाइए, जो सेटवा के कंफर्टेबल नहीं है वो मॉक टेस्ट लगाइए, जो मॉक टेस्ट के कंफर्टेबल नहीं है वो मॉडल टेस्ट पेपर पे हाथ सेट करिए अपना। तो लेकिन 2 महीने पहले अपने स्टार्ट कर देने हैं, वीक में कम से कम 2 मॉक टेस्ट लगाइए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 34, विश्व का सबसे चौड़ा जलडमरू मध्य कौन सा है? Palk, Davis, Florida, Gibraltar. 34 right answer होगा इसका B, Davis. Question number 35, Asia का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन है? Sahara, Thar, Gobi, Atacama. 35 का जो राइट आंसर होगा वो होगा C, Gobi. Question number 36 है, अमेरिका का डेट्राइट किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? जूट के लिए, वस्त्र के लिए, इस्पात के लिए, कार के लिए। 36 का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका कार उद्योग के लिए। क्वेश्चन नंबर 37, मकर रेखा को कौन सी नदी 2 बार काटेगी, मतलब अलग करती है? Limpopo, Congo, Amazon, Nile. 37 right answer A, Limpopo. Question number 38, Asia का सबसे गर्म स्थल कौन सा है? Rajasthan, Agra, Jacobabad, Tehran. 38 right answer होगा इसका जैकोबाद। क्वेश्चन नंबर 39, अफ्रीका के उष्ण घास के मैदान को किस नाम से जाना जाता है? Veld, savanna, pampas, prairie. फटाफट लगाइए आंसर अपना। तो 39 का राइट आंसर होगा आपका B, savanna. Question number 40, Alps पर्वत कहाँ पर स्थित है? एशिया महाद्वीप पर, अफ्रीका महाद्वीप पर, यूरोप में या फिर दक्षिण अमेरिका में? 40 राइट आंसर यूरोप। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 41, पेट्रानेस टावर कहाँ पर स्थित है? Kuala Lumpur, Chicago, Paris, Dubai. 41 right answer A. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42, पेरिस किस नदी के तट पर स्थित है? Mandova, Thames, Potomac, Seine. 42 right answer D, Seine.
क्वेश्चन नंबर 45, पूर्व का मोती किसे कहते हैं? Bharat, Sri Lanka, Bangladesh, Afghanistan. 43 right answer Sri Lanka B. Question number 44, Normandy beach कहाँ पर स्थित है? Japan, Sri Lanka, France, Australia. 44 right answer C France. अगला क्वेश्चन है 45, इटली की गंगा किस नदी को कहा जाता है? पो नदी को, सिन नदी को, नील नदी को, डैन्यूब को। 45 राइट आंसर ए, पो नदी को। अफ्रीका के शीतोष्ण घास मैदान कहलाता है क्या? Prairie, savanna, selvas, veld. 46 right answer है इसका डी। तो फ्रेंड आज के इस वीडियो में बस केवल इतना ही। अगेन एक बार रिमाइंडर डालूंगा क्वेश्चन नंबर 9 का, इसका आंसर आपने मुझको भेजना है कमेंट बॉक्स में लिख करके। बाकी फिर तो इग्नोर भी आप कर सकते हैं इस क्वेश्चन को, कोई दिक्कत नहीं है। तो फ्रेंड आज के लिए बस वही एक क्वेश्चन है, कुछ नया क्वेश्चन आपसे मैं नहीं पूछ रहा हूँ। आपसे बस केवल यही कहना चाहूँगा कि अगर ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और फ्रेंड तक इस वीडियो को शेयर करिए मैक्सिमम फेसबुक व्हाट्सएप के माध्यम से। अगर मैं बात करूँ व्यू की, लास्ट वीडियो का जो व्यू था बहुत कम था, 16 पार्ट जो था एमसीक्यू का व्यू खास नहीं था, 18 पे व्यू खास नहीं था। मतलब कि आप वॉच नहीं कर रहे हैं, आप शायद बोर हो गए हैं, या तो इसको मैं स्टॉप करता हूँ इस बुक को तभी लाया जाएगा जब आपका नोटिफिकेशन आ जाएगा, क्योंकि पढ़ाई करने का मज़ा तभी होता है ना जब एडमिट कार्ड हाथ में होता है, मतलब आग लग चुकी होती है। आग लगने पे जो कुआं खुदता है वो बहुत जल्दी कुआं खुदता है, लेकिन उससे हर सामान बचेगा इसकी गारंटी कुछ नहीं है। अगर कुआं आप खोद भी लोगे, पानी आपको मिल भी जाएगा, तब तक कुछ ना कुछ तो जल चुका होगा ना। तो इसलिए देखिए सिलेक्शन ऐसे नहीं होता, तैयारी अभी से करनी पड़ेगी आपको। कंपटीशन कितना है इसकी डेफिनेशन देने की मुझको आपको आवश्यकता नहीं है, बस शॉर्ट में इतना समझ लो कि लास्ट ईयर फॉर्म भरा गया था, 80 लाख बच्चों ने फॉर्म भरा था। इस बार कम से कम 1 करोड़ 10 लाख से 20 लाख बच्चे फॉर्म भरेंगे इसको। 1 करोड़ 20 लाख बच्चे फॉर्म भरेंगे। कंपटीशन कहाँ पर है इसका अंदाज़ा आपको लग जाएगा समय आने पर। तो थिंक अबाउट it, मेरे बातों पर थोड़ा विचार करिएगा। अभी से पढ़ना शुरू करो, इस वीडियो को मैक्सिमम शेयर भी करो, लाइक भी करो और अपना कंप्लीट स्कोर मुझको भेजो, जिससे कि मुझको ये चल जाए पता कि आप कितने पानी में हो। मेरे जानने से पहले इम्पोर्टेंट है आपका खुद का जानना कि आपकी तैयारी किस लेवल पे चल रही है। भाई मेरे बताने से आपको क्या होगा बताओ? अगर आप मुझे शेयर कर भी दोगे ठीक है, मुझे चल जाएगा कि आप कितने पानी में हो, लेकिन आंखें तो आपकी खुलनी चाहिए ना। एग्जाम में आपको बैठना है, पढ़ना आपको है, मुझे क्या, मैं यहाँ बैठा पड़ा हूँ, वीडियो बना के दे रहा हूँ आपको। आप साइड में कितना ईमानदारी से पढ़ रहे हो, कितना स्किप कर रहे हो, कितना अपना स्कोर तैयार कर रहे हो, वो चीज़ तो आपको पता है ना। आप अटैम्प्ट ही नहीं कर रहे वीडियो को। बच्चे करते क्या है, सुना, क्लोज करा, बस अपने काम में लग गए।
तो देखिए ऐसा नहीं होता है। अगर आपको लगता है कि ऐसे ही होता है तो फिर होता होगा आपकी साइड में ऐसा। अगर ऐसा हो कि सिलेक्शन होता है तो बहुत अच्छी बात है। इसी के साथ लेता हूँ आपसे अलविदा, मिलता हूँ जल्द एक नए वीडियो के साथ में, शायद जल्द एक नए वीडियो के साथ में मिलूँ। अगर व्यू ऐसे ही रहा तो मुझे मोटिवेशन नहीं मिलेगा, तो शायद मैं आगे कंटिन्यू ना भी करूँ। Bye bye, take care and all the best. बाकी फिर जिस दिन आग लगेगी, नोटिफिकेशन आएगा, एडमिट कार्ड आएगा, तब इस बुक को मैं स्पीड में करवा दूंगा। और मुझको पता है कि तब आप देखेंगे भी, तब देखने वाले भी बच्चे बहुत होंगे। तो ठीक है ना, जब देखिए बोलने का मज़ा वहीं पर है जहाँ पे सुनने वाले हों। तो खाली कमरे में खाली दीवारों के साथ तो बात नहीं करोगे ना। तो वही हाल फिर होता है यूट्यूबर्स का। कोई भी वीडियो तैयार करता है आपका टीचर यूट्यूब के माध्यम से, तो वो देखता है कि ऑडियंस कितनी है, ठीक है। अगर ऑडियंस नहीं होगी तो वो बोल के करेगा क्या। तो वही कुछ हमारे साथ भी होता है। तो हमको ऑडियंस चाहिए, हमारी ऑडियंस आप हो। चैनल पे स्टूडेंट चाहिए, स्टूडेंट आप हो। Think about it. Bye bye, take care.